नमस्कार दोस्तों, MDU के मर्सी चांस के बारे में पहले भी वीडियो आई हुई है और आप लोगों को बता रखा है कि मर्सी चांस इस साल के आखिरी तक निकल जाएंगे। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी अपडेट निकल कर आई है MDU की तरफ से। और मैंने आप लोगों को पहले पिछली वीडियो के सभी तीन वीडियो हैं, मर्सी चांस क्या होता है उसके बारे में पूरी जानकारी दे रखी है, और दूसरा मर्सी चांस कब निकल सकते हैं और कब उनके पेपर कराए जा सकते हैं। पेपर 2022 में कराने के चांस बताए थे मैंने, और उनका रिज़ल्ट महीने दो महीने बाद पेपरों के आ जाता है, जो कि करीब अगले साल में ही पेपर होएंगे और अगले साल में ही रिज़ल्ट आएगा। फॉर्म निकल सकते हैं और निकलने के बाद आ, लेट फीस के साथ फॉर्म भी आगे बढ़ते रहेंगे। ये सारी चीज़ें आप लोगों को बता रखी है। अब मेन बात आती है कि MDU की तरफ से पहल शुरू हो चुकी है, वो मैं आप लोगों को इस वीडियो में पूरी डिटेल से बताता हूँ कि MDU का प्रोसीजर आगे क्या कुछ रहेगा मर्सी चांस के लिए। तो दोस्तों, मर्सी चांस के लिए ये मेल भेजी गई थी और उसका रिप्लाई आया है, आप लोग देख सकते हो, reply of your mail regarding mercy chance. तो मर्सी चांस की मेल का रिप्लाई है। रिज़ल्ट ब्रांच तीन की तरफ से ये ऑथराइज्ड मेल भेजा गया है स्टूडेंट को, और, और ये यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हो, डियर स्टूडेंट। और इसके बाद आगे क्या प्रोसीजर होगा वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। Dear student, with regard to mercy chance the matter is under process. तो आप लोगों का मैटर अंडर प्रोसेस है मर्सी चांस निकालने के लिए। एंड फॉर द पर्पज़, तो इस काम के लिए एक कमेटी बनाई गई है वाइस चांसलर सर के द्वारा, और meeting of the committee has yet to be convened. तो मीटिंग की अभी मीटिंग की पहली मीटिंग कब होगी उस बारे में भी फैसला नहीं हुआ है, लेकिन मीटिंग बना कमेटी बना दी गई है और कमेटी की मीटिंगें शुरू होंगी और उसकी शुरुआत अभी होनी बाकी है। सुपरिटेंडेंट रिजल्ट ब्रांच तीन की तरफ से ये मैसेज स्टूडेंट को भेजा गया है मर्सी चांस के लिए। तो दोस्तों, अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ होगा क्या। और अब ये यहाँ पे ये मीटिंग कमेटी बनाई गई है, इस कमेटी की मीटिंग्स होएंगी, दो तीन मीटिंग्स के बाद कब फैसला लिया जाए उसकी बात की जाएगी। और उसके बाद तो दोस्तों इस इस मीटिंग इस कमेटी की मीटिंग्स होएंगी, दो तीन मीटिंग्स के बाद इसका फैसला हो जाएगा कि मर्सी चांस के फॉर्म फॉर्म कब अप्रोक्स निकाले जाएं और कब इनके पेपर कराए जाएं। तो मैं आप लोगों को अंदाज़ा सा बता देता हूं, इस साल के अंत तक नवंबर दिसंबर तक आप लोगों के ये फॉर्म भरे जाएंगे। आपके मार्च के मार्च के बाद या मार्च में आपके पेपर कराए जाएंगे। कब कब ये भी बता देता हूँ, जब ओड सेमेस्टर के एग्ज़ाम है MDU के अगले ओड सेमेस्टर के एग्ज़ाम, जब ओड सेमेस्टर के एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे उसके बाद मर्सी के एग्ज़ाम कराए जाएंगे, ताकि ओड सेमेस्टर का रिज़ल्ट भी तैयार होता रहे और उधर से मर्सी चांस के एग्ज़ाम कराए जाएं। और मार्च में आपके करीब करीब मार्च में एग्ज़ाम हो सकते हैं, तो मार्च 2022 में, और इसका रिज़ल्ट आपको डेढ़ महीने बाद पैंतालीस दिन बाद मिल जाएगा।
और अभी ये बात करते हैं कि प्रोसेसिंग क्या रहेगी। अभी अभी कमेटी बनी है, कमेटी की मीटिंग कराई जाएगी और मीटिंग कराने के बाद जो भी फैसला होगा वो एकेडमिक काउंसलिंग काउंसिल के बाद पास भेजा जाएगा। MDU की एकेडमिक काउंसिल होती है और एक होती है ईसी, ईसी की फुल फॉर्म मुझे याद नहीं आ रही। तो ये दोनों होती हैं जो MDU के मेन मेन मुख्य बड़े बड़े फैसले लेती है। तो ये इनके ये बड़े बड़े फैसलों को पास करती है, उसके बाद वो चीज़ इम्प्लीमेंट की जाती है। तो अगर या तो वाइस चांसलर सर खुद उस मीटिंग की करी हुई बातों को पास कर देंगे तब निकलेंगे फॉर्म, और फॉर्म अभी आसपास निकलने की संभावनाएं नहीं है। निकलेंगे तो भाई अपना सितंबर अक्टूबर में निकलेंगे और ये भरे जाएंगे नवंबर दिसंबर तक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेट फीस के साथ भर चलते रहेंगे। बात यह है कि सेशन आपका 2021-22 में ही फॉर्म निकलेंगे, 21-22 में ही पेपर होंगे और सेमेस्टर के पेपरों के बाद, और फिर दो महीने डेढ़ महीने बाद रिज़ल्ट आएगा। तो मेन बात आती है कि मर्सी चांस के जितने भी स्टूडेंट थे प्रोटेस्ट कर रहे थे वो सब, तो उनके लिए ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है कि MDU ने कमेटी बनाई है और वो कमेटी अपना डिसीज़न लेगी मर्सी चांस के बारे में, मर्सी चांस के फॉर्म कब निकाले जाएं या ये कुछ अंदाज़ा मैंने आप लोगों को बता दिया क्योंकि प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है। तो इस साल के अंत तक मर्सी के फॉर्म भरे जाएंगे और मार्च के करीब ओल्ड सेमेस्टर के पेपर होने के बाद मर्सी के पेपर कराए जाएंगे। और मर्सी के पेपर कराना कोई आसान बात नहीं होती है दोस्तों। ये मर्सी चांस के जितने भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट को जानना पड़ेगा कि MDU एक पूरे साल में कितने पेपर कराती होगी, ओड के भी कराती है, इवन के भी कराती है। लेकिन जब मर्सी चांस आता है तब MDU को ओड के भी पेपर कराने होते हैं, इवन के भी पेपर कराने होते हैं, और जो साल में एक बार पेपर होते हैं एनुअल वाले वो भी कराने होते हैं सारे के सारे। और इसके साथ में जो इनके कोई चार साल पुराना वाला सिलेबस है पड़ा, कोई आठ साल पुराने वाला सिलेबस है, कोई बारह साल पुराने वाला सिलेबस है, तो सभी सिलेबस के क्वेश्चन पेपर बनाने पड़ते हैं और बहुत लेंथी काम हो जाता है। इसीलिए मर्सी चांस की फ़ीस करीब दस हज़ार के आसपास थी पड़ी पिछली बार, और अब की बार भी दस से बारह हज़ार के करीब रहेगी मर्सी चांस की फ़ीस। तो अपनी फ़ीस की तैयारी रख लें और अपना पेपरों की तैयारी करें, क्योंकि मर्सी चांस बिना पढ़े पास नहीं होता है। पिछली बार भी हुआ था और तकरीबन काफ़ी बच्चों के रीअपियर दोबारा आई थी, वो अब दोबारा मर्सी चांस के लिए प्रोटेस्ट लगातार करे हैं उन्होंने। तो दोस्तों मर्सी चांस वही स्टूडेंट भर सकता है जिसे पास आउट हुए तीन साल हो चुके हैं।
आफ्टर पास आउट तीन साल हो चुके हैं। और एलिजिबिलिटी क्या रहेगी दोस्तों, मेन एलिजिबिलिटी क्या होती है, दो चीज़ की दिक्कत आती है कि एक जो पहले फॉर्म भर चुके हैं वो दोबारा भर सकते हैं या नहीं, ये भी नोटिफिकेशन में क्लियर होगा जब मर्सी चांस की नोटिफिकेशन आएगी। और दूसरा होता है कितने साल से कितने साल तक के एडमिशन वाले मर्सी चांस के फॉर्म भर सकते हैं। तो दोस्तों ये भी जब नोटिफिकेशन आएगी उसी में क्लियरिटी आएगी कि 2000 से लेके 2015 तक के भर सकते हैं मर्सी चांस के फॉर्म, या 2005 से लेके 2014 तक के भर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जब मर्सी चांस का असली नोटिफिकेशन आ जाएगा, ओरिजिनल नोटिफिकेशन MDU की तरफ से, उस चीज़ से क्लियर हो पाएगा। तो उसके बाद भी प्रोटेस्ट चलते रहते हैं, तो जो स्टूडेंट अनसेटिस्फाइड होंगे उस नोटिफिकेशन से तो वो प्रोटेस्ट करेंगे कि हमें हमें भी इसमें इंक्लूड किया जाए। तो दोस्तों जैसे जो भी कोई इन्फॉर्मेशन आती है मर्सी चांस की MDU की तरफ से, ये देखिए ये ऑथराइज्ड मेल जो MDU की रिजल्ट ब्रांच की तरफ से स्टूडेंट को भेजी गई है, तो वो मैंने आप लोगों के साथ साझा करी है। और MDU की मर्सी चांस की सारी अपडेट की वीडियो वीडियो डिस्क्रिप्शन के लिंक में है। तो अब जो चैनल पर पहली बार आया हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और नोटिफिकेशन के आइकन प्रेस कर दे, क्योंकि जैसे ही मर्सी चांस की कोई अपडेट आएगी आप लोगों के साथ आप लोगों के फ़ोन पर नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो को अपने मर्सी चांस के सभी ग्रुप्स में शेयर कर दें ताकि उन्हें पता लगे कि यूनिवर्सिटी की तरफ से कमेटी बनाई गई है और कमेटी अपना मीटिंग्स करेगी और उसके बाद मर्सी चांस के फॉर्म निकालने के बारे में डिसीज़न लिया जाएगा MDU की तरफ से। और दोस्तों एक MDU Mercy Chance का ग्रुप बना हुआ है, आप लोग टेलीग्राम पर टेलीग्राम के ऊपर MDU Mercy Chance लिखोगे तो आप लोगों को ग्रुप मिल जाएगा। आप लोग उस ग्रुप में जुड़ सकते हो। उस ग्रुप में तकरीबन 260 के करीब बच्चे हैं जो MDU से मर्सी चांस की डिमांड कर रहे हैं और वो लोग प्रोटेस्ट करते रहते हैं। तो आप लोग टेलीग्राम पर MDU mercy chance search करें और उन स्टूडेंट्स के साथ जुड़ जाएं ताकि वो जब भी प्रोटेस्ट करें तो आप लोग उनके साथ में अपनी हिस्सेदारी दे सकें। धन्यवाद दोस्तों, शेयर कर दो सब।